प्रेंड्स में उस्वाती कैसे याप सब आई होप आप लो अच्छी होंगे मैं भी बहुत अच्छी होँ आज को वीडियो होने वाला है वो है विशो हॉम डेकॉर हॉल होने वाला है इस विडियो में जो भी मैं होम डेक और आप लोग के सार्व करणगी वो कैसे आए है किस क्वालिटी में आए वे हैं कितने प्राइज मिले वे हैं वो मैं आप लोग से funding कहते हूं पर तो कुछ मिली आई भी नहीं सिर्फ मुझे रिजीव हुआ ज्यादा खुश हूँ आप दिलों के साथ शेयर करने के लिए तो चलिए फटा-फट चे वीडियो के स्टार्ट करते हैं बट स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करेंगे मेरे चैनल को लाइक शे आपसे मिस्सना हो मैं कोसिस करती हूं कि आप लोग के लिए खिलफ फुल विडियो हो सकी यह वीडियो देख कर आपको फटावड से बेदो को स्टार्ट करते हैं तो जो हमारा फस्ट करते हैं मैं आप लोग के साथ करेंगे क्योंकि मैं इस पर्चिस कर रही थी तो मुझे पता ने किस क्वालिटी में आएंगे कि इतने कम रेंज मुझे रिसीव गए थे ना तो यह मून शेप में गॉल्डन कलर का यह प्लांटर पॉट है जिसमें आप पॉट रख सकते हैं और यह मेटल में मुझे रिसीव हुआ है आप देख सकते हो मैं हां से आपको ऐसे दिखा कितने बड़े आए हुए हैं मैंने सोचा साथ छोटा सा आएगा जैसा रेट था वैसा मैंने सोचा कि छोटा सा आएगा पर छोटे से नहीं है और इसका जो भी मैं कोड दोंगे ना था पहां पर सर्च कर लेना वहां पर आपको देखने के मिलेगा सिर्फ पर सिर्फ सिर्फ इसे आप रखे और पॉट तकिया तो कैसा लगता है बहुत खूबसुरत लगता है और अब भी अन्बॉक्सिंग किया है और फिर मैं आप लोगता शेयर कर रही हूं क्वालिटी बहुत जादा अची है कहीं से कोई भी कलर नहीं निकला हुआ जैसे मूझेप में आप देख सक तो यह चोटा पॉट में डाल रही हूँ और इसमें देखिए यह कैसा लगता है बहुत ही प्यारा बहुत खूबसूरत सा लग रहा है आप जैसे देख सकते हो एक्टम यूनिक पीस है अगर यह अपने घर में आप डेकोरेट करोगे ना तो आपके घर में चार चान लग ज और जो मेरा सेकंड वन है ना वो मैंने स्टीकर मंगाया था वाल स्टीकर है यह मैंने गॉल्डेन कलर के होर्ट शेप में मंगाया था बट मिझे सिल्वर रिसीव हुआ है यह मैंने सोचा है कि अपने एक वाल है ना तो वहां पर मैं डेकोरेट करना चाहती हूं तो इस टाइब से कुछ स्टीकर है 12 पीस है एक पीस में सबसे बड़ा पीस यह है जो कि लगने के बाद में आपसे जरूर शेयर करोंगे कैसा लगता है और यहां पे पीछे में आपक अच्छा शाइन करें यहां प्लास्टिक है प्लास्टिक रिवोग करोंगो तो अच्छा खासे साइन लगने लगेंगे इसमें तो बहुत जादा अच्छी आई है इसका रेट जो भी मैंने पर्चेस के लिए जितने में उसका स्क्रेंशॉट लगा दोंगी वहां से आप च कर सकते हो मेरा नेक्स्ट वन है वो है टेबल रणर जो की मुझे बहुत जादा अच्छा लग रहा था तो मैंने पर्चेस कर लिया है क्लोथ में मुझे रिसीव हुआ है और इसमें संफ्लावर बने वे हैं लेव बने वे हैं मैंने वाइट कर मंगायाद इसमें प्रिंट अब यहां पर सेंटर में अगर सेंटर टेबल अप में लगाते हो सेंटर में आप विवी ट्रेय लगा कि फ्लावर लगाते हो कानडल लगाते तो बहुत ब्सूरत सा लगेगा तो यह की और यह मैंने सहाथ पर्चिस किया है अज़र 200 रुपीस में मुझे जहां तक याद आ है तो कुछ स्टैप का रणनर मुझे रिजीव हुआ है बहुत सारे प्रेंट में मिल जाएंगे तो वहां पर आपको पुतर है तरह के प्रेंट मिल जाएंगे जिसे आपकर आपको जो पसंद आता है वह पर्चस कर सकते हो हुआ है और जो हमारा नेक्स्ट वन है ना वो है प्लांटर पॉट है आपका मैं दिखा देती हूँ इसको मैंने पर्टेस करके इतना ज़्यादा खुश भी हुना यह कुछ इस टैप के वाइट कलर में है और बहुत यूनिक मुझे लगा क्योंकि यह प्लास्टिक माटेरियल है आप देख सकते हो कुछ इस टाइप का है वाइट में और क्यों मुझे यूनिक लगा वह मैं आप लोगों के शार्ट शेयर करोंगी यह लाइट से भी जलता है इसे मैं आपको दिखा देती हूँ कुछ इस टाइप्टर मुझे रिसीव हुआ है अब मैं उसे कनेक्ट करके आपक और काफी यूनिक लगा क्योंकि मैंने इसे ना बहुत सारे साइट में सर्च किया बट मुझे नहीं दिखा मैंने फिलिपका डैमोजन सब में देख लिया कहीं भी ने देख अगर आपको दिखता है तो आप मुझे कॉमेंट करके जरू बताना अगर मिल जाता है तो यह मु वहाँ भी रख सकते हो आप देख सकते हो कि किस टाइफ सी देखने में लग रहा है हैं अगर यूनिक सा जो मैं आप लोग सा शेयर कर रही हूँ बहुत जादा यह मुझे यूनिक लगा तो कि ऐसे प्लांटर जहां पर लाइट जलता हो कितना अच्छा है ना और घर में सही लगाने पर कितना अच्छा लगेगा तो यह मुझे बहुत जादा अच्छा लगा आपको कैसा लग रहा है कॉमेंट करके जरूर बताना यह यूनिक लगा आपको कि नहीं लगा या फिर आपने पहले भी कहीं देखा है तो आप मुझे कॉमेंट करके जरूर बताना मुझे बहुत ज़्यादा यूनिक लगा क्योंकि मैंने मेशों में देखा यह मुझे मिल गया काफी अच्छा लग रहा है और यह आप साइट एवन में लगाओ मैं साइट एवन में लगा के दिखाती हूँ कि कैसा लगता है यह काफी प्यारा लगा मुझे और बहुत ही के लगा है जो हमारा next one है वो मैंने मंगाया है bamboo stick यह है आप देख सकते हो इसमें यह ऐसे joint हो रखे हैं यहां पर और यहां पर आपको five stick ऐसे joint मिलेंगे और इसको अगर आप अच्छी तरीके से फैलाद हो गे ना तो काफी खिले-खिले से bamboo stick हो जाएंगे और यह मुझे ना इतने अच्छी लगी और यह bamboo stick ना मतलब मैं बहुत जादा ढूड रहे थी मुझे कहीं मिल नहीं रहा था बट मिश्व मुझे मिल गया और इसके quality बहुत जादा अच्छी है रियल बैंबू टैप का दिख रहा है दिख रहा है आपको यह रियल बैंबू मुझे लग रहा है और काफी जादा अच्छा लगेगा घर तो मैंने इसे रिसीव कर लिया है काफी अच्छी क्वालिटी मुझे रिसीव हुई है अगर इस टैप का बैंबू अगर आप भी तूड रहे हो ना तो इसे आप पर्टेस कर सकते हो इसका को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल ज जाती हूं जहां पर मुझे ओरिजिनल वाले दिखें तो मैंने इसे पर्टेस कर लिया और काफी ज्यादा ब्यूटिपूल सा यह लग रहा है मैं इससे लेकर बहुत ज्यादा खुश हो आपको कैसा लग रहा है कॉमेंट करके जरूर बताना इसमें यह है हमारा बैंबू स् साथ शेयर कर दें जिससे कि उनको भी अगर जरूरत होगा है तो वो यह सब चीज देखकर पर्टेस कर सकते हैं यह हैलफुल हो सकता उनके लिए भी तो चलिए फिर मैं मिलूंगे नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाबाई थाइंक्यू